हरियाणा में गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई गुट की कांग्रेस में एंट्री हो रही है। मोस्ट वांटेड गोल्डी बराड़ के नजदीकी माने जाने वाले Gokul Setia कांग्रेस में शामिल हो गए हैं, जिसके बाद उनकी वांटेड गोल्डी बराड़ के साथ एक सोशल मीडिया पर एक तस्वीर वायरल हो रही है। इतना ही नहीं बल्कि ड्रग तस्करी में यू एस जेल में बंद सन्नी मुल्तानी भी गोकुल के साथ वायरल फोटो में दिख रहे हैं। बता दें कि लोकप्रिय सिंगर सिद्धू मूसेवाला की हत्या में गोल्डी बराड़ वांटेड हैं। गोकुल सेतिया के कांग्रेस की सदस्यता लेने से सिद्धू मूसेवाला के फैंस में रोष देखने को मिल रहा है। मिली जानकारी के मुताबिक सिद्धू मूसेवाला के कातिल बम्बिया गैंग के निशाने पर हैं। बम्बिया गैंग ने गोल्डी बराड़ को जान से मारने की धमकी दे रखी है। Gokul Setia को भी बम्बिया गैंग से धमकी मिली थी। इसके पीछे की वजह उसके लॉरेंस बिश्नोई से ताल्लुकात हैं। बम्बिया गैंग की धमकी के बाद Gokul Setia को सिक्योरिटी मिली थी। उधर सोमवार को मशहूर रैपर और सिंगर ए पी ढिल्लों के कनाडा आवास पर गोलीबारी की वारदात हुई थी। इस हमले में लॉरेंस बिश्नोई गैंग के सदस्यों का हाथ बताया जा रहा है। लॉरेंस बिश्नोई गैंग से कनेक्शन रखने वाले Gokul Setia की कांग्रेस में एंट्री पर लोग सवाल उठा रहे हैं। सिद्धू मूसेवाला के फैंस ने कांग्रेस के खिलाफ आक्रोश देखने को मिल रहा है। सोशल मीडिया पर तरह तरह की प्रतिक्रियाएं सामने आ रही हैं। सिद्धू के फैंस का कहना है कि मूसेवाला के हत्यारों से संबंध रखने वालों को कांग्रेस में जगह देना सही नहीं है। बता दें कि सिरसा के Gokul Setia प्रदेश के पूर्व मंत्री लक्ष्मण दास अरोड़ा के नाती हैं। पूर्व मंत्री लक्ष्मण दास अरोड़ा प्रदेश कांग्रेस के पंजाबी समाज के दिग्गज नेताओं में से एक थे। साथ ही बता दें कि हरियाणा विधानसभा चुनाव दो हज़ार उन्नीस में गोपाल कांडा और निर्दलीय चुनाव मैदान में उतरे Gokul Setia के बीच कांटे का मुकाबला देखने को मिला था, जिसमें Gokul Setia केवल छह सौ दो वोटों के अंतर से चुनाव हार गए थे। बहरहाल अब देखना होगा कि आने वाले हरियाणा विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को इसका फायदा होगा या नुकसान। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। देश दुनिया की तमाम और एमपी छत्तीसगढ़ की हर छोटी बड़ी खबर के लिए न्यूज़ स्टेट चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
न्यूज नेशन अब व्हाट्सएप पर। खबरों के ताजा अपडेट के लिए न्यूज नेशन के इस क्यू आर कोड को स्कैन करें।